Recently Vivo V5s launch हुआ है इंडिया में और कंपनी कहती है कि ये बेस्ट सेल्फी सेंट्रिक फ़ोन है अब तक का मार्केट में, पर ऐसी बात नहीं है। ओप्पो के पास भी अपना खुद का सेल्फी सेंट्रिक फ़ोन है, नाम है OPPO F1s। तो आइए पता लगाते हैं कौन सा फ़ोन होगा बेस्ट सेल्फी सेंट्रिक फ़ोन आप लोगों के लिए। वैसे यार मेरे हिसाब से तो दोनों बेकार है, तब भी स्टार्ट करते हैं। नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ ऋषभ और आप देख रहे हैं Rishabh tech. First of all दोस्तों सॉरी, क्योंकि बहुत दिनों से आप लोगों को कोई वीडियो देखने को नहीं मिल रहा था ऋषभ टेक चैनल से, तो वो चीज़ आपसे होगी नहीं, तो सॉरी चाहता हूँ उस चीज़ के लिए। और पॉइंट पे आते हैं, सबसे पहले दोनों फ़ोन्स की स्पेसिफिकेशंस जान लेते हैं, Vivo V5s की और F1s की। उसके बाद दूंगा अपना ओपिनियन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और स्पेक्स की बात, दोनों फ़ोन्स चौंसठ जी बी वेरिएंट पे अवेलेबल है। ओप्पो के पास चार जी बी रैम है, Vivo V5s के पास भी चार जी बी रैम है। तो वैसे रैम में तो ख़ास फ़र्क है नहीं। और बताऊँ एक चीज़ और कॉमन है, वो दोनों फ़ोन्स में आप लोगों को हीलियो पी टेन चिप देखने को मिल जाएगी। और आप लोग जानते हो कि कितना अच्छा ये चिप है, और इसके बारे में तो ज़्यादा कुछ बोलने लायक है भी नहीं। तो साढ़े पाँच इंच की दोनों फ़ोन में एच डी स्क्रीन देखने को मिलती है, सिर्फ एच डी, पता नहीं यार। तो अभी तक तो दोनों फ़ोन्स बराबर पे चल रहे हैं। आगे बढ़ते हैं। Rear camera Vivo V5s में 20 मेगापिक्सल का मिलता है मूनलाइट फ्लैश के साथ। Oppo F1s में 16 मेगापिक्सल का मिलता है। अब देखने से तो Vivo V5s का कैमरा ज़्यादा अच्छा लग रहा और है भी दोस्तों, क्योंकि इमेज सेंसर बहुत अच्छा लगाया गया है। Sony I M X three seventy six image sensor लगाया गया जो कि एकदम लेटेस्ट है, और मेगापिक्सल काउंट भी ज़्यादा है। और एक चीज़ जो बहुत ख़ास बना देती है इसके फ्रंट कैमरा के, वो ये है कि इसमें मून लाइट फ्लैश दे दिया गया, तो ये वाली बात तो बहुत अच्छी हो गई। बैक कैमरा की बात करूँ तो फिर दोनों फ़ोन्स में टाई हो गया है और दोनों फ़ोन्स में आप लोगों को 13 मेगापिक्सल का बैक सेंसर देखने को मिल जाएगा। दोनों फ़ोन में P D F technology use की गई है, जिससे ठीक ठाक फोकसिंग कर लेता है कैमरा। दोनों फ़ोन से आप टेन एटी पिक्सल तीस फ्रेम पर सेकंड तक में रिकॉर्ड कर सकते हैं। स्लो मोशन का ऑप्शन नहीं दिया गया है और 60 फ्रेम पर सेकंड या फिर कुछ 4K type से भी ऑप्शन नहीं दिया गया है। बेसिक सा बैक कैमरा है और वैसे भी हमें मतलब है फ्रंट कैमरा से, तो क्यों हम बैक कैमरा की बात कर रहे हैं। आगे बढ़ते हैं और दोनों फ़ोन्स में ये चीज़ मुझे बहुत बेकार लगी, दोनों फ़ोन्स एकदम मतलब पुराने एंड्रॉयड यूज़ कर रहे हैं, मतलब कि यार किसी में भी आपको नोगट देखने को नहीं मिलेगा और अपडेट आएगा कि नहीं पता नहीं। चलो ठीक है, Vivo V5s में तो आप लोगों को कम से कम मास मेटर तो देखने को मिल ही जाता है।
मज़े की बात है OPPO F1s में आप लोगों को यार लॉलीपॉप देखने को मिलता है। चलो माना कि हो जाएगा मार्शमेलो में, तब भी यार लॉलीपॉप। आगे बढ़ते हैं, दोनों फ़ोन्स को आप लोग एसडी कार्ड के मदद से टू फिफ्टी सिक्स जी बी तक एक्सपांड कर सकते हैं स्टोरेज। और वीवो का अपना ओएस है, ओप्पो का अपना कलर ओएस है, तो यार दोनों फ़ोन्स का मुझे समझ नहीं आता। बैटरी लाइफ की बात करें तो OPPO F1s में आप लोगों को तीन हज़ार पचहत्तर एम एच की बैटरी देखने को मिल जाएगी और vivo v5s में आप लोगों को तीन हज़ार एम एच की बैटरी मिल जाती है। तो इसमें भी सेम है यार, मतलब कि ये फ़ोन दोनों भाई भाई लग रहे हैं। आधे घंटे तक का आप लोगों को एक्स्ट्रा बैटरी लाइफ देखने को मिल सकता है एफ वन एस में, बाकी तो यार सेम बैटरी लाइफ होने वाली है। सो बस दोस्तों ये तो थी मेजर स्पेक्स दोनों फ़ोन की, कैसी लगी आप लोगों को और कौन से फ़ोन आप लोगों को पसंद आया कमेंट करके बताओ। और मेरे ओपिनियन की बात करूं तो वैसे तो मुझे दोनों फ़ोन्स नहीं पसंद है, अब भी यार अगर आप लोगों को सेल्फी खींचनी है अच्छी, बीस हज़ार अगर आप लोगों का बजट है तो वीवो v5s ले लो। फ्रंट में फ्लैश भी मिल जाता है मून लाइट वाला, और जो कि लो लाइटिंग में बहुत अच्छा काम कर लेता है। मेरी बात मानोगे दोनों में से कोई भी फ़ोन मत, तीस हज़ार कर लो बजट, वन प्लस थ्री टी ले लो, मोटो जी फाइव प्लस ले लो, कितना अच्छा फ़ोन है। और अगर ऑनलाइन ख़रीदना ही नहीं चाहते तो भाई जाओ तो आप लोगों को शॉपकीपर यही दोनों फ़ोन्स दिखाएगा और फिर चूज़ कर लो। और it's time to say bye bye and I hope you enjoy the video. Video अच्छा लगे तो यार लाइक कर देना, वैसे मेरा तो मन नहीं था, और डिसलाइक मत करना, लाइक ही करना भाई, बता दे रहा हूँ। सबसे ज़रूरी बात सब्सक्राइब करो यार, सब्सक्राइब क्यों नहीं करते, और घंटा भी दबा देना। तो थैंक यू सो मच दोस्तों।